दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं BASF के स्टॉक के बारे में। स्टॉक के करंट प्राइस की बात करेंगे तो 2406.35 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में लगभग 1.41% जो है स्टॉक में गिरावट भी देखने को मिल रही है। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ऊपर के साइड में ऑलमोस्ट इसने हाई लगाया था 3500 का, जो है अगस्त मंथ से देखिए हमें यहाँ पे कंटिन्यूसली शार्प सेलिंग देखने को मिल रही है। मतलब कि हमें बहुत ही अच्छा खासा फॉल देखने को मिल चुका है। स्टॉक जो है बहुत ही अच्छे डिस्काउंटेड रेट में हमें कारोबार करता हुआ भी दिखाई दे रहा है। नीचे की ओर हमने एक जोन ड्रॉ किया है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन जो है बन चुका है, क्योंकि स्टॉक जो है पहले भी इसी लेवल पे आके मल्टीपल टाइम यहीं से जो है हमें ऊपर की ओर सपोर्ट लेके बाउंस करता हुआ दिखाई दे चुका है। मई 2022 में यहीं से हमें ऊपर की ओर बाउंस देखने को मिला, फिर उसके बाद जून में देखने को मिला। अभी अगेन जो है अभी आज के दिन में भी स्टॉक जो है इसी लेवल पे कारोबार करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो इसके चलते अगर ये सपोर्ट वैलिड निकल जाता है, सपोर्ट को रिस्पेक्ट कर देता है, तो यहाँ से अगेन हमें ऊपर की ओर बाउंस देखने को मिल सकता है। अगर से आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बन के क्लोजिंग का वेट करिए। क्लोजिंग होने के बाद आज की भी कैंडल अगर क्लोजिंग दे देती है ऊपर की ओर तो आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। इसके नीचे का छोटा सा स्टॉप लॉस रख के फर्दर स्टॉक में हमें ऊपर की ओर तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। तो वेट करिए ग्रीन कैंडल बनने का, फिर वही तभी आप इसमें एंट्री करें। और ऊपर की ओर नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल की बात करेंगे तो इमीडिएट रेजिस्टेंस इसका निकल कर आ रहा है 2800 से लेके 2750 का। ये वाला जो जोन रहेगा हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन रहेगा। तो चलिए दोस्तों हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। 2019 से 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो ईयर बाय ईयर जो है हमें इसमें बहुत ही अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही है। अगर हम कंपेयर करते हैं 2022 को 21 के साथ में रेवेन्यू में काफ़ी अच्छी जंप देखने को मिली है और प्रॉफिट में भी हमें अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। इसके लिए जल्दी स्टॉक में अगेन हमें ऊपर की ओर बाउंस करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए दोस्तों हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। वन एनालिस्ट जो है हमें यहाँ पे 100% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि अच्छी खासी सलाह हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आ जाना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद में सर्च बॉक्स में स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे हमें BASF का चाहिए तो हम यहाँ पे BASF search करेंगे। सर्च करने के बाद देखिए स्टॉक का नाम दिखाई देगा, उस पर टैप करना है, वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। अगेन हम इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद देखिए कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, चार्ट्स देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं पर देख सकते हो। हमने जस्ट ही चार्ट पे एनालिसिस किया है तो हम सिंपली यहाँ पे बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद हमें यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे इंट्राडे का है और यहाँ पे डिलीवरी का है। अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी में जाएंगे। अगर आप स्टॉक को same day by same day sell करना है तो आप इंट्राडे ही रहने देंगे। हमें यहाँ पे क्वांटिटी एंटर करना है। मान लीजिए हमें यहाँ पे टेन क्वांटिटी बाय करना है तो हम यहाँ पे टेन क्वांटिटी एंटर करेंगे। यहाँ पे लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पे खरीद सकते हो। जैसे कि इसकी प्राइस चल रही है टू थाउजेंड फोर हंड्रेड टेन, इस आप चाहते हो इसको टू थाउजेंड फोर हंड्रेड पे बाय करना तो यहाँ पे आप एंटर करके रखेंगे। एंटर करके रखने के बाद जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे जाएगी आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी कि जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली यहाँ पे हम बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद यहाँ पे कंफर्म पूछेगा, कंफर्म पे हम टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।